Welcome to middle education. लीजिए स्टूडेंट्स, फाइनली kaksha 10vi और 12वीं के विद्यार्थी के लिए एक बड़ा अपडेट आ चुका है। आपका एग्जाम कैंसिल हो गया है। जी हाँ स्टूडेंट्स, आपने सही सुना और आपके एग्जाम का डेट बढ़ा दिया गया है। अब आपको टेंशन नहीं लेना है, बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए, समय पर अपना कोर्स कंप्लीट कीजिए और अपने स्कूल के टॉपर बनिए। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा है, मासीमा मतलब माध्यमिक शिक्षा मंडल ने परीक्षा की तिथि को बदला। जो आपका एग्जाम डेट आया था वार्षिक परीक्षा का, अब वो डेट चेंज होकर के 1 मार्च से प्रारंभ होने जा रहा है। इसके पहले जो डेट रिलीज किया गया था वो 15 फरवरी था, लेकिन अब आपका 15 फरवरी से एग्जाम नहीं होगा, बल्कि एग्जाम होगा 1 मार्च से। पूरा का पूरा टाइम टेबल आ गया है। इस न्यूज़ में पूरा का पूरा बात करने वाले हैं कि क्या रहेगा टाइम टेबल, कैसे करना है प्रिपरेशन एंड आपके पेपर का डेट क्यों बढ़ाया गया है, ऐसा क्या रीज़न है कि आपके एग्जाम को डेट को बढ़ाना पड़ा है। देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा है कि 10वीं 12वीं की बोर्ड परीक्षा इस बार 1 मार्च से होगी, जो कि 15 फरवरी से होना था। जैसे मैं आगे बढ़ता हूं तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से जो पेपर का कटिंग है वो लिखा गया है कि पत्रिका न्यूज नेटवर्क द्वारा कवर किया गया है। आगे देख लेते हैं, भोपाल मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल की 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा 15 फरवरी के बजाय 1 मार्च से प्रारंभ की जाएगी। तो क्या रीजन है भाई कि 15 फरवरी के बजाय 1 मार्च से हो रहा है और क्यों हो रहा है और बच्चों को कितना फायदा मिलने वाला है इस एग्जाम से, इसके बारे में डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर आगे लिखा गया है कि यह निर्णय मंडल की साधारण सभा में लिया गया है। 10वीं और 12वीं में 18 लाख से ज़्यादा विद्यार्थी शामिल होने वाले हैं। मतलब यदि आप अपने स्कूल के टॉपर बनना चाहते हो, पूरे मध्य प्रदेश के टॉपर बनना चाहते हो, तो आपको 18 लाख विद्यार्थी को पीछा करना पड़ेगा। जब आप 18 लाख विद्यार्थी को पीछे कर दोगे तभी जाकर के एक टॉपर स्टूडेंट कहलाओगे। अगर आप वाकई टॉप करना चाहते हो तो प्लीज़ middle education से बने रहो, डेफिनेटली बहुत कुछ प्रॉफिट मिलेगा। आगे देख लो, यहाँ पर लिखा है, दरअसल माध्यमिक शिक्षा मंडल ने बीती 3 अक्टूबर को एक निर्देश जारी करके हमें बताया था कि जो हमारा बोर्ड एग्जाम है वो 15 फरवरी से और जो प्रैक्टिकल का एग्जाम है वो 13 फरवरी से कंडक्ट करा जाएगा, लेकिन अब उसको कैंसिल कर दिए हैं और एक नया एग्जाम डेट जारी किए हैं जो कि 1 मार्च से स्टार्ट होगा। देखो वही सब बातें यहाँ पर लिखी हुई है, एक नज़र आप देख सकते हो। यहाँ पे लिखा है, हाई स्कूल व हायर सेकेंडरी बोर्ड परीक्षा की तारीख घोषित कर दी गई थी। निर्देश में कहा गया था कि दोनों कक्षाओं की प्रायोगिक परीक्षाएं 13 फरवरी से 25 मार्च तक चलेगी और सैद्धांतिक परीक्षाएं मतलब जो आपका लिखित पेपर होता है वो 15 फरवरी से लेकर के 20 मार्च तक कंडक्ट कराया जाएगा। आगे लिखा है इसी न्यूज़ आर्टिकल में 2023 के बीच आयोजित की जाएगी वार्षिक परीक्षा। 15 फरवरी से शुरू होने पर माध्यमिक शिक्षा मंडल के सदस्यों ने विरोध किया। वहां पर जो काम करते हैं सदस्य, जो, जो वहां पर अधिकारी कर्मचारी हैं, उन्होंने विरोध किया कि भाई साहब जो 15 फरवरी से करा रहे हो बिल्कुल गलत है, एग्जाम को 15 फरवरी से नहीं कराओ। क्या रीजन है इसमें आगे लिखा गया है, उसको डिस्कस करेंगे। आगे देखिए, मंडल के कुछ सदस्य का कहना था कि विद्यार्थी को पढ़ने का समय नहीं मिल पाता है, ठीक है, और 15 फरवरी से परीक्षा शुरू होने पर कोर्स भी अधूरा रहता है। और बिल्कुल सही है, विद्यार्थी सुबह 10 बजे स्कूल चलाता है, बेचारा 5 बजे स्कूल से आता है बड़े मुश्किल से, फिर वही थोड़ी ऐसे खेला वेला, फिर खाना खाया, थोड़ी पढ़ाई करने बैठा, फिर सो गया। मॉर्निंग में उठा तो वही अपने कोचिंग वगैरह जिसको जाना होता है तो जाते रहते हैं, तो उन्हें समय नहीं मिल पाता अपने प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए, इसलिए उनको 15 दिन का और समय दे दिया गया है। और स्कूल के जो शिक्षक कोर्स को अधूरा रखते हैं, पूरा नहीं कर पाते हैं टाइम से, अब उनको 15 दिन का और समय मिल गया है, वो अपने कोर्स को 15 दिन के भीतर पूरा का पूरा कंप्लीट कर लें। आगे लिखा है, इससे परीक्षा 1 मार्च से आयोजित कराई जाएगी, इसलिए आपकी परीक्षा 1 मार्च से हो रही है। बोर्ड के सदस्यों ने प्रस्ताव पर साधारण सभा के हाल में ही आयोजित बैठक में 1 मार्च से परीक्षा शुरू करवाने का निर्णय लिया है। देखो ये जो हुआ है ना, ये निर्णय ये एक साधारण सभा में हुआ है। ऐसा उम्मीद कर किया जा रहा है कि आपका परीक्षा 1 मार्च से होगा, लेकिन अभी फिक्स नहीं है, मतलब 100% नहीं है, लेकिन 90% फिक्स हो चुका है कि आपका एग्जाम 1 मार्च से ही होगा। आगे लिखा है, 1 मार्च से परीक्षा शुरू होने से फरवरी में प्रैक्टिकल की परीक्षाएं संपन्न कराई जाएगी। मतलब प्रैक्टिकल परीक्षा का डेट नहीं बदला है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ आपके सैद्धांतिक परीक्षा मतलब बोर्ड परीक्षा का टाइम टेबल चेंज हुआ है। आगे लिखा है, मंडल द्वारा परीक्षा विस्तृत टाइम टेबल जल्द ही घोषित किया जाएगा और उम्मीद कर किया जा रहा है कि नवंबर के एंड होते होते आपके वार्षिक परीक्षा का टाइम टेबल आ जाएगा और दिसंबर में आपका अर्धवार्षिक परीक्षा है। तो अब देखो, दिसंबर में अर्धवार्षिक परीक्षा, फिर हो जाएगा आपका जनवरी में प्री बोर्ड, फिर फरवरी में आपको फरवरी 28 दिन का फर्र से उड़ गया, 1 मार्च से एग्जाम स्टार्ट। समय बहुत ही कम है, पढ़ाई अच्छे से स्टार्ट कर दो। अगर अभी भी मजाक में ले रहे हो तो अलर्ट हो जाओ, डेट रिलीज हो चुका है भाई, एग्जाम जल्द ही कंडक्ट कराया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, बस खबर में इतना ही था। अगर आपको न्यूज़ को पूरा पूरा पढ़ना होगा तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, न्यूज़ को आप खुद भी रीड कर सकते हो। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दो ताकि सभी को पता चल जाए कि उनका बोर्ड परीक्षा कब से होना है। अपने स्कूल के शिक्षकों को भी शेयर करना ताकि उनको भी पता चल जाए कि हमारा टाइम टेबल चेंज हो गया है और ये आज ही रिलीज किया गया है। ओके स्टूडेंट्स, अब मैं वीडियो को एंड करता हूं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और middle education में पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करो। डेफिनेटली आपके वार्षिक और अर्धवार्षिक परीक्षा को लेकर के बहुत कुछ फायदा मिलने वाला है इसी यूट्यूब चैनल पर। Okay, bye bye.